Hello friends, maths with PK में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हमारी RBSE Rajasthan board की क्लास 11 की मैथ्स चल रही थी। चैप्टर 6 हमने शुरू कर दिया था, इसकी थ्योरी कंसेप्ट जो था वो हमने पूरा क्लियर कर दिया था। और चैप्टर 6 हमारे पास में क्या है, permutations and combinations, क्रमचय तथा संचय। इस वीडियो में हम एग्जाम्पल 1 से लेकर 10 तक कंप्लीट देखने वाले हैं उनका सॉल्यूशन। चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन का घंटा भी दबा दीजिए, वीडियो को कर दीजिए लाइक, और कोई दिक्कत होती है तो पूरा वीडियो देखने के बाद में कमेंट जरूर करें। पीछे की वीडियोज आप नहीं देखें तो ऊपर के निशान पर क्लिक करके पीछे की वीडियोज आप देख लें, ताकि सारे कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। और थ्योरी वाला जो वीडियो है वो पूरा देखें, क्योंकि अगर आप कंसेप्ट इसका नहीं समझेंगे तो ना तो एग्जाम्पल समझ में आएंगे, ना ही उनका सॉल्यूशन समझ में आएगा, ना ही क्वेश्चन और उनके सॉल्यूशन समझ में आएंगे। क्लियर है? तो चलिए शुरू करते हैं एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट का सॉल्यूशन। देखिए एग्जाम्पल फर्स्ट में क्या कह रहा है, एक कक्षा में 10 लड़के एवं 8 लड़कियां हैं। किसी समारोह के लिए अध्यापक एक लड़का तथा एक लड़की, एक लड़का और एक लड़की का चयन करना चाहता है, तब लड़का तथा लड़की संयुक्त रूप से कुल कितने प्रकार से चुने जा सकते हैं। There are 10 boys and 8 girls in a class. Teacher wants to select एक boy and a girl for any function. How many ways teacher select. तो वेज हमें निकालना है, कुल प्रकार हमें निकालना है। यहाँ पर देखिए जो हमारा फोकस रहेगा इसमें वो रहेगा तथा के ऊपर। तथा अगर तथा आए या फिर और आए, उस कंडीशन में हमारे पास में फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन लगता है, गुणन का आधारभूत सिद्धांत लगता है। तो यहाँ पर दोनों को करते हैं मल्टीप्लाई। तो कुल हमारे पास में चयन करने के प्रकार कितने हो जाएंगे, 10 × 8। 10 तो हमारे पास में बॉयज है, 8 हमारे पास में गर्ल्स हैं, तो हमारे पास में टोटल प्रकार हो जाएंगे, टोटल वेज हो जाएंगे 80। कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए 10 लड़के हैं, B1, B2, B3, B4 इस तरह से, और 8 लड़कियां हैं। मान लीजिए G1, G2, G3 इस तरह से 8 लड़कियां हैं, G8, ये यहाँ पर हो गया B10। अब पहला हमने सिलेक्ट किया बॉय B1, तो पहले बॉय के लिए पहला बॉय हमने सिलेक्ट किया, उसके बाद में इसके साथ में हम टोटल 8 लड़कियों को सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमें चाहिए एक लड़का तथा एक लड़की, यानी कि दोनों चाहिए हमें, लड़का भी चाहिए और लड़की भी चाहिए। तो हमने B1 को सिलेक्ट किया, तो अब मान लीजिए हमने इसके साथ में G1 को सिलेक्ट किया, तो हम इस तरह से 8 प्रकार से हम इनको सिलेक्ट कर सकते हैं। B1 के साथ में G2 को सिलेक्ट कर सकते हैं, और इस तरह से टोटल हो गए यहाँ पर 8 प्रकार। तो यहाँ पर टोटल बॉयज हैं वो 10 हैं, तो 10 होंगे तो यहाँ पर 10 आएंगे। अब 8 जो है वो 10 बार आएगा, तो सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, 80 तो होगा, तो 80 आएगा आंसर। तो मल्टीप्लाई होंगे दोनों, जहाँ तथा आएगा वहां पर क्या होगा, तथा आए या फिर और आए, उस कंडीशन में हमारे पास में मल्टीप्लाई लगेगा दोनों के बीच में। क्लियर है? तो देखिए एग्जाम्पल सेकंड में क्या कह रहा है, माना कि दो प्रश्न ए और बी क्रमशः 2 तथा 3 प्रकार से हल किए जा सकते हैं, तो ए और बी संयुक्त रूप से, ए और बी, देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, और आ रहा है, संयुक्त रूप से कुल कितने प्रकार से हल किए जा सकते हैं। Let two questions A and B can solved by 2 and 3 ways respectively, how many ways they together solve these questions. देखिए यहाँ पर हमें कुल प्रकार निकालने हैं यहाँ पर कि कुल कितने प्रकार से हल किया जा सकता है। तो कुल प्रकार हमारे पास में कितने हो जाएंगे? क्वेश्चन ए जो है वो 2 प्रकार से हल किया जा सकता है और क्वेश्चन बी जो है वो 3 प्रकार से हल किया जा सकता है। हमें ए और बी दोनों साथ में कुल कितने प्रकार से हल किए जा सकते हैं, तो और आ रहा है तो हम गुणन का आधारभूत सिद्धांत लगाएंगे तो 2 × 3 यानी कि 6 प्रकार से। अब तरीका मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। 2 प्रकार मान लीजिए A1 और A2 हैं ए के तो, और बी के 3 प्रकार B1 B2 B3 है। तो A1 को हमने सेलेक्ट किया कि वो A1 तरीके से हम हल कर रहे हैं, तो इसके साथ में हम B1 को सिलेक्ट करेंगे तो ये एक तरीका हो जाएगा। फिर A1 के साथ में B2 को सिलेक्ट करेंगे, फिर A1 के साथ में B3 को सिलेक्ट करेंगे, इस तरह से 3 हो जाएंगे और यहाँ पर हो जाएंगे फिर से 3, तो टोटल कितने होंगे, 6 प्रकार होंगे। तो कुल 6 प्रकार से हम इनको सॉल्यूशन इनका दे सकते हैं। क्लियर है? देखिए एग्जाम्पल 3 में क्या करा, 3 व्यक्ति अजमेर आकर ठहरते हैं वह उनके ठहरने के लिए 6 होटल हैं। यदि इनमें से प्रत्येक व्यक्ति जो है वो भिन्न होटल में रुके तो वे अजमेर में कुल कितने प्रकार से ठहर सकते हैं। 3 person stay at Ajmer and there are 6 hotels for them. If each one of them stay in different hotel then by how many ways they can stay in hotel. देखिए समझने की कोशिश करते हैं इसको। 3 व्यक्ति हैं, मान लीजिए व्यक्ति हैं ए बी सी, उनके लिए 6 होटल हैं। होटल मान लेते हैं H1, H2, H3, H4, H5 और H6। ये हमारे पास में है होटल, ये हमारे पास में है व्यक्ति। अब देखिए हम 3 बॉक्स बनाते हैं, ये तो हो गया ए के लिए, ये हो गया बी के लिए, ये हो गया सी के लिए। ये 3 होटल हमारे पास में हो गए, क्योंकि 3 व्यक्ति हैं तो 3 होटल में मैक्सिमम ठहर सकते हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं इसको। 6 होटल हमें दिए, यदि इनमें से प्रत्येक भिन्न होटल में रुके, प्रत्येक भिन्न होटल में रुकेगा। मान लीजिए पहले ए आया तो ए के लिए कितने ऑप्शन थे, 1 2 3 4 5 6, ए के लिए 6 ऑप्शन थे। अब मान लीजिए 6 में से उसने H1 को सिलेक्ट किया तो H1 में वो ठहर गया। अब बी आया तो बी जो है वो H1 में तो नहीं ठहरेगा क्योंकि भिन्न होटल में रुकेगा। ए जिसमें रुक गया उसमें बी नहीं रुकेगा, तो बी नहीं ठहरेगा, बी स्टे नहीं होगा। तो उस कंडीशन में बी के पास में ऑप्शन बचे 5, क्योंकि एक में तो ए ठहर गया। तो 5 ऑप्शन कौन से, H2, H3, H4, H5, H6। तो मान लीजिए 5 ऑप्शन है, तो मान लीजिए बी है जो है वो H2 में ठहर गया। अब सी के लिए कितने ऑप्शन बचे, क्योंकि सी इन दोनों में नहीं ठहर सकता क्योंकि वो भी अलग होटल में रुकेगा, तो सी के पास ऑप्शन बचे 4। तो इन चारों में से वो एक को सिलेक्ट करेगा, H3 को कर लिया मान लीजिए। तो टोटल हमारे पास में प्रकार इस तरह से कितने हो जाएंगे कि भाई ए ने H1 को सिलेक्ट किया, उसके बाद में बी जो है वो इन पांचों में से एक आ जाएगा, तो सारे मल्टीप्लाई होंगे। यहाँ पर ध्यान रखें सारे के सारे जो होंगे मल्टीप्लाई होंगे। पहले भी ये तरीका मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि ए अगर H1 में रुकता है, अब ये जरूरी नहीं कि वो H1 में रुकेगा, उसके पास में 6 ऑप्शन है, लेकिन एक में उसको ठहरना है। H1 में रुकेगा तो बी के पास में 5 ऑप्शन बचे, तो पांचों इसके साथ में आएंगे कि भाई H1 के साथ में H2 आया, फिर H1 के साथ में H3 आया, H1 के साथ में H4, H1 के साथ में H5, इस तरह से।
तो ये पांचों ऑप्शन यहाँ पर होंगे। और H1 के साथ में H2 आता है, वहाँ पर C का जो होटल है H3 वो आ सकता है, H4 आ सकता है, H5 आ सकता है, H6 आ सकता है। इस तरह से इतने सारे हो जाएंगे, कितने सारे हो जाएंगे, 6 into 5 into 4 multiply करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, 6 इंटू 20 यानी कि 120। तो टोटल 120 प्रकार से वो ठहर सकते हैं। क्लियर है। अब देखिए एग्जाम्पल 4 में क्या कह रहा है, माना कि जोधपुर तथा जयपुर के बीच 5 रेलगाड़ियां आती जाती हैं। एक व्यक्ति जोधपुर से जयपुर किसी एक रेलगाड़ी से जाकर वापस जयपुर से जोधपुर किसी अन्य रेलगाड़ी से आना चाहता है, वह कितने प्रकार से यात्रा कर सकता है। We assume that 5 trains run between Jodhpur and Jaipur. A person from Jodhpur goes to Jaipur by a train but wants to return by other train. By how many ways he can journey. तो वो प्रकार बताने हैं जिसमें वह यात्रा कर सकता है। तो कुल कितने प्रकार होंगे वो हमें यहाँ पर बताने हैं। देखिए समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए ये हमारे पास में जोधपुर है, ये हमारे पास में जयपुर है। क्लियर है। अब देखिए जोधपुर से जयपुर जो ट्रेनें चलती हैं वो टोटल चलती हैं यहाँ पर 5। 5 जाएंगी तो 5 ही वापस आएंगी, सीधी सी बात है। एक व्यक्ति जो है वो जोधपुर से जयपुर किसी एक रेलगाड़ी से जाकर वापस जयपुर से जोधपुर आना चाहता है, लेकिन कंडीशन यह है कि वह दूसरी रेलगाड़ी से आएगा, जिससे जाएगा उससे नहीं आएगा। तो जब जाएगा तो उसके पास कितने ऑप्शन है, जोधपुर से जयपुर जाएगा तो उसके पास में ऑप्शन है 5। देखिए यहाँ पर कुल प्रकार हमारे कितने हो जाएंगे, जाएगा तो 5 ऑप्शन होंगे और वापस आएगा तो जिस ट्रेन में वो गया था उस ट्रेन में तो वो वापस नहीं आने वाला, तो इस ट्रेन को हम कैंसिल कर देते हैं। तो वापस आएगा तो उसके पास में ऑप्शन कितने हो गए, 4। तो मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, क्योंकि कुल यात्रा हमें पूछी है यहाँ पर कि जाएगा वो भी आएगा और साथ में वापस आएगा तो वो भी आएगा, तो दोनों साथ में अगर उसके चॉइस होंगी तो वो कितनी होंगी। जैसे मान लीजिए वो ट्रेन मान लीजिए T1 से गया और T2 से आ गया, तो एक यात्रा तो ये हो गई। फिर मान लीजिए वो T1 से गया, T3 से वापस आ गया, दूसरी यात्रा ये हो गई। उसके बाद मान लीजिए वो T1 से गया और T4 से वापस आ गया, T1 से गया तो T1 से तो नहीं आ सकता ना। इसी तरह से वो T1 से गया, वो T5 से वापस आ गया, तो 4 तो यही हो गए। और ट्रेन हमारे पास में जाएगा तब ट्रेन कितनी है उसके पास में, 5 है। तो इसी तरह से हम 4 और लेंगे तो 5 इंटू 4 हो जाएंगे, 5 इंटू 4। तो टोटल प्रकार हमारे पास में कितने होंगे, 20। तो 20 प्रकार से वो कुल यात्रा कर सकता है। क्लियर है। देखिए एग्जाम्पल 5 में क्या कर रहा है, एक कक्षा में 10 लड़के एवं 8 लड़कियां हैं। किसी समारोह के लिए अध्यापक एक लड़का या एक लड़की का चयन करना चाहता है।
एक लड़का या एक लड़की का चयन करना चाहता है, तब लड़का या लड़की को कुल कितने प्रकार से चुना जा सकता है। There are 10 boys and 8 girls in a class. Teacher wants to select a boy और a girl for any function. In how many ways the teacher can select a boy और ए गर्ल। तो यहाँ पर और की बात हो रही है, इंग्लिश वाले और की, हिंदी में बात हो रही है या की। तो या लगता है वहां पर हमें पता है कि योग का आधारभूत सिद्धांत लगता है, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ एडिशन लगता है, तो वही हम यहाँ पर लगाएंगे। तो कुल प्रकार हमारे पास में कितने हो जाएंगे, 10 + 8। क्यों हो जाएंगे? देखिए कम से कम एक का तो यहाँ पर सिलेक्ट वो करेगा, एक लड़का करे चाहे एक लड़की करे। अब बॉयज हमारे पास में 10 है, बॉयज हमारे पास में कितने हैं, 10 है, और गर्ल्स हमारे पास में कितनी है, 8 है। तो पहले बॉय को सिलेक्ट करेगा, बॉय B1 को सिलेक्ट करेगा, फिर B2 को करेगा, इस तरह से। और टोटल उसके पास में यहाँ पर प्रकार होंगे लड़कों के लिए तो 10, और लड़कियों के लिए कितने होंगे, 8 होंगे। दोनों में से एक ही सिलेक्ट करेगा, दोनों को सिलेक्ट नहीं करेगा साथ में। वो B1 को करेगा तो केवल B1 को ही करेगा, उसके साथ में G1 को नहीं करेगा, ध्यान रखें। तो B1 को करेगा, इस तरह से B2 को करेगा, तो टोटल यहाँ पर 10 ऑप्शन होंगे और गर्ल्स में उसके पास में होंगे ऑप्शन 8। तो 10 + 8 कितना हो जाएगा, 18। तो हमारा आंसर हो जाएगा 18। क्लियर है। देखिए एग्जाम्पल 6 में क्या करें, माना कि दो प्रश्न ए और बी क्रम से 2 तथा 3 प्रकार से हल किए जा सकते हैं। ए जो है वो 2 प्रकार से, बी जो है वो 3 प्रकार से हल किया जा सकता है। तो ए या बी दोनों में से कम से कम एक कुल कितने प्रकार से हल किए जा सकते हैं, ए या बी, तो या तो ए या फिर बी, दोनों में से कम से कम एक तो आना चाहिए, ऐसा नहीं कि दोनों ही ना आए। तो let two questions A and B can be solved by 2 and 3 ways respectively, then in how many ways A और B at least one of them can be solved. तो यहाँ पर देखिए इसका सॉल्यूशन, कुल कितने प्रकार से हल किए जा सकते हैं, तो कुल प्रकार हमारे पास में कितने हो जाएंगे, यह आ रहा है तो हमें पता है कि योग का आधारभूत सिद्धांत लगेगा, तो 2 + 3 यानी कि 5 प्रकार हो जाएंगे, क्योंकि हमें या तो ए के प्रकार हमें लेने हैं या फिर हमें बी के प्रकार लेने हैं, दोनों के प्रकार हमें नहीं लेने हैं साथ में। ए के ले लिए तो बी के नहीं लेंगे और बी के ले लिए तो ए के नहीं लेंगे। क्लियर है। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास प्रकार हो जाएंगे 5। देखिए एग्जाम्पल 7 में क्या कर रहा है, यदि ABC 3 वस्तुएं हैं तो इनमें से कोई भी दो के चयन से कितने क्रमचय बनेंगे। If ABC are 3 objects then how many permutations found if any 2 selected from 3 objects. देखिए यहाँ पर इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, 3 वस्तुएं हमारे पास में, उसमें से 2 का चयन करना है तो क्रमचय हमें निकालने, तो 3p2 हमें निकालना है। यहाँ पर 3p2 की वैल्यू क्या होती है, फैक्टोरियल 3 अपॉन फैक्टोरियल 3 माइनस 2, यही होगा। NPR की वैल्यू क्या होती है, NPR बराबर होता है हमारे पास में Factorial n upon factorial n minus r। तो n minus are कर रहे हैं हम, 3 माइनस 2 कर देंगे तो 3 इंटू 2 इंटू 1 हो जाएगा ये तो, और नीचे वाला हो जाएगा 3 माइनस 2 यानी कि फैक्टोरियल 1, फैक्टोरियल 1 की वैल्यू 1 होती है। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी, 3 इंटू 2 वैल्यू आएगी 6। तो 6 क्रमचय हमारे पास में बनेंगे, कौन से बनेंगे वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए 3 उसमें हमारे पास में ए बी सी है, 6 क्रम से कौन से होंगे, ए बी को लेंगे तो पहला तो हो जाएगा ए बी, फिर दूसरा हो जाएगा बी सी, फिर ए बी लिया तो बी ए भी होगा, क्रमचय तो होगा ही, संचय तो नहीं होगा लेकिन क्रमचय तो होगा, तो बी ए हो जाएगा। चौथा हो जाएगा सी बी, पांचवा हो जाएगा ए सी को लें तो ए सी, और छठा हो जाएगा हमारे पास में सी ए। तो टोटल 6 क्रमचय हमारे पास में बनेंगे। क्लियर है। देखिए एग्जाम्पल 8 में क्या कह रहा है, 4 अक्षरों ए बी सी डी में से 3 भिन्न अक्षरों के कितने क्रमचय बनेंगे। By taking 3 different letters from 4 letters A B C D write their permutations. तो यहाँ पर हमें परम्यूटेशंस की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए 4 अक्षर हमारे पास में और 3 का हमें सेलेक्ट करना है, तो बहुत ही आसान है, 4P3 हमें निकालना है यहाँ पर। तो फैक्टोरियल 4 अपॉन फैक्टोरियल 4 माइनस 3, 4 में से 3 हमने सेलेक्ट किए तो कितने क्रमचय बनेंगे, तो 4P3 करेंगे। फैक्टोरियल 4 की वैल्यू होती है 4 इंटू 3 इंटू 2 और 4 माइनस 3 हो जाएगा 1। तो फैक्टोरियल 1 की वैल्यू तो हमारे पास में 1 ही होती है, 4 इंटू 3 हो गया 12 है, 12 इंटू 2 हो गया 24। तो 24 परम्यूटेशन हमारे पास में बनेंगे। कौन कौन से बनेंगे सारे के सारे हम देख लेते हैं, आपकी बुक में दिए हुए हैं। तो यहाँ पर हमारी थोड़ी सी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। ये बनेंगे तो देखिए पहला तो हमारे पास में अगर हम ABC को लें तो 6 हमारे पास में परम्यूटेशन बनेंगे। कौन कौन से, ABC, उसके बाद में देखिए ए जो आएगा अगर फर्स्ट नंबर पे आएगा तो यहाँ पर 2 ही बनेंगे, बी फर्स्ट नंबर पे आएगा तो 2 बनेंगे, और सी फर्स्ट नंबर पे आएगा तो 2 बनेंगे। कैसे, ए यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे आ गया तो अब दूसरा क्या बनेगा, ACB। Clear है। उसके बाद में हम करेंगे बी को फर्स्ट नंबर पे लेके आएंगे तो BAC बनेगा एक तो, और एक बनेगा BCA। सी को फर्स्ट नंबर पे लेके आए तो CAB बनेगा, उसके बाद में सी को फर्स्ट नंबर पे है तो BA साथ में आ जाएगा तो CBA बनेगा। सेम नंबर अगर हम लें ABD को लें, ABC को तो हमने ले लिया, अब ABD को लेते हैं तो ABD लिया तो ए फर्स्ट नंबर पे है तो 2 बनेंगे, एक और बनेगा ADB। उसके बाद में हमारे पास में बी को हम फर्स्ट नंबर पे लेके आए तो BAD बनेगा और साथ में बनेगा BDA। तो ये आप लोगों को लिखना भी आ जाएगा कि किस तरह से इन सभी को लिखना है। उसके बाद में 11 नंबर हमारे पास में डी को हम पहले लेके आए तो DAB बनेगा और साथ में DBA बनेगा। तो ये 12 तो हो गए हमारे पास में। 13 में हम अगर हम लें ABC ले लिया हमने, ABD ले लिया हमने, ACD ले लें तो ACD। तो यहाँ पर 14 नंबर हमारे पास में क्या बनेगा ADC, और 15 नंबर हमारे पास में क्या बनेगा, डी को हम पहले लेके आए तो DAC और DCA, सी को पहले लेके आए तो CAD और साथ में CDA। और 19 नंबर हमारे पास में क्या हो जाएगा, हम BCD को ले लें तो BCD उसके बाद में BDC और उसके बाद में D को पहले लेके आए तो DBC और DCB, C को पहले लेके आए तो CBD और CDB। तो इस तरह से टोटल हमारे पास में 24 क्रमचय हमारे पास में हो जाएंगे और कोई नहीं बनेगा। आप लोग सोच रहे हो कि इसमें से और भी हम 3 उठा लें, ABC हमने ले लिया, BCD हमने ले लिया, ACD हमने ले लिया, ABD हमने ले लिया, इतने बनेंगे। तो टोटल 24 हमारे पास में क्रमचय बनेंगे। क्लियर है? देखिए एग्जाम्पल नंबर 9 में क्या कह रहा है, निम्नलिखित को सिद्ध कीजिए, प्रूव the following. चार हमारे पास में पॉइंट दिए हुए हैं, चारों को हमें प्रूव करना है। नंबर फर्स्ट हमारे पास में है NPR equals to n into n minus 1 PR minus 1, ये हमें प्रूव करना है। और इसी के बराबर में प्रूव करना हमें n into n minus 1 n minus 2 PR minus 2। तो हम लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास में है NPR और हमें पता है कि NPR का फॉर्मूला क्या होता है, factorial n upon factorial n minus r। N में से हम r को घटाकर उसका फैक्टोरियल करते हैं। तो ऊपर हम n common लेंगे तो हमें हमारे पास में n minus 1 का फैक्टोरियल बचेगा। n हम बाहर लेते हैं, n minus 1 का फैक्टोरियल बचेगा क्योंकि मल्टीप्लाई होती है सारी प्राकर संख्याएं जो होती है 1 से लेकर n तक की। तो n यहाँ पर मल्टीप्लाई में हमने बाहर ले लिया तो फैक्टोरियल n minus 1 हमारे पास में बच जाता है। अब देखिए हमें जो लेकर आना है वो चाहिए, n तो हमारे पास में आ गया मल्टीप्लाई में, हमें चाहिए हम n minus 1 P R minus 1, इसकी वैल्यू क्या होगी, factorial n minus 1 upon factorial n minus 1 और माइनस are minus 1, ये हमारे पास वैल्यू होनी चाहिए। तो ऊपर फैक्टोरियल n minus 1 तो हमारे पास में आ चुका है और नीचे हमें लेकर आना है n minus 1 minus r minus 1। तो n हम क्या करेंगे, n minus 1 नीचे बनाने के लिए एक घटाएंगे और एक जोड़ेंगे, तो n minus 1 और माइनस are तो हमारे पास में ही और जोड़ देंगे एक, तो ये हमारे पास में हो जाएगा। तो n और फैक्टोरियल n minus 1 ऊपर है, नीचे हमारे पास में हो जाएगा n minus 1 को हम एक जगह कर लेते हैं और इन दोनों में माइनस कॉमन ले लेंगे कि हमें माइनस are बनाना है, तो ये हो जाएगा r minus 1। अब हमारे पास में n minus 1 P R minus 1 बन जाएगा और मल्टीप्लाई में हमारे पास में n होगा और ये value n minus 1 P R minus 1 की हो जाएगी, n minus 1 का फैक्टोरियल और n minus 1 minus r minus 1 का फैक्टोरियल। तो ये हो जाएगा हमारे पास में n into n minus 1 P R minus 1। N minus 1 का फैक्टोरियल ऊपर आ गया और इस n minus 1 में से r minus 1 हमारे पास में यहाँ पर घट ही रहा है, माइनस कॉमन लिया तो ये 1 जो था ये माइनस का हो गया अंदर, क्योंकि माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो माइनस माइनस वापस प्लस में 1 हो जाएगा और ये माइनस का r हो जाएगा। क्लियर है? अब हमें एक और प्रूव करना है, ये तो हमारे पास में राइट हैंड साइड फर्स्ट आई है, हमें प्रूव करना है राइट हैंड साइड सेकंड की हमारे पास में n into n minus 1 n minus 1 n minus 2 P R minus 2, ये हमें और लेकर आना है। तो ये वैल्यू देखिए यहाँ पर हमारे पास में है फैक्टोरियल n, सारी की सारी वैल्यू बराबर है, इक्वल है ये। तो फैक्टोरियल n upon हमारे पास में है फैक्टोरियल n minus r, तो यहाँ पर हम n और n minus 1 common ले लेंगे बाहर, तो अंदर क्या बचेगा, फैक्टोरियल n minus 2 बचेगा, एक कम बचता है। तो पहले n common लिया तो फैक्टोरियल n minus 1 बचा था, अब n minus 1 भी हमने कॉमन ले लिया तो n minus 2 का फैक्टोरियल बच गया हमारे पास में। n minus 2 हमें चाहिए क्योंकि हमारे पास में n minus 2 यहाँ पर आ रहा है, तो n minus 2 का फैक्टोरियल ऊपर हमें चाहिए। नीचे हमें क्या चाहिए, n minus 2 और माइनस r minus 2, ये हमें चाहिए। और हमारे पास में है क्या, n minus are हमारे पास में है, तो माइनस 2 जोड़ेंगे, माइनस 2 जो है उसको जोड़ेंगे और 2 को घटाएंगे हम, तो n minus r minus 2 plus 2 जोड़ दिया और घटा दिया, तो n into n minus 1 और फैक्टोरियल n minus 2 और अपॉन में वैल्यू है n minus 2 और माइनस are और प्लस 2 में हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो r minus 2 रह जाएगा, निशान चेंज हो जाएंगे, r minus का है तो ये प्लस का हो जाएगा और ये प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस कॉमन लेते हैं। तो अब हमारे पास में ये जो वैल्यू है इतनी n into n minus 1 तो हमारे पास में अलग से चाहिए हमें, और ये इतनी जो वैल्यू है ये किसकी होगी, ये n minus 2 p r minus 2 की होगी। तो n into n minus 1 into n minus 2 p r minus 2 हो जाएगा। n minus 2 का फैक्टोरियल ऊपर आ रहा है और n minus 2 minus r minus 2 का फैक्टोरियल ये हमारे पास में नीचे आ रहा है, ये हमें चाहिए। तो ये हमारे पास में आ चुकी है right hand side second. Second number में क्या करें देखिए, n p 0 बराबर 1, ये हमें प्रूव करना, तो इसको प्रूव कर देते हैं। Second number n p 0 equals to 1, ये हमें प्रूव करना है। लेफ्ट हैंड साइड हम उठाएंगे यहाँ पर n p 0, तो n p 0 की वैल्यू क्या होगी, factorial n upon factorial n minus 0। N p r की वैल्यू होती है factorial n upon n factorial n minus r, r की r यहाँ पर है 0, तो r को रिप्लेस कर दिया 0 से, तो फैक्टोरियल n तो ऊपर है ही, n में से 0 घटाएंगे तो n ही बचेगा, तो n factorial n और फैक्टोरियल n ऊपर नीचे इक्वल आ रहे हैं, तो दोनों को हम काटेंगे तो वैल्यू क्या बचेगी, 1 बचेगी। तो यहाँ की यानी कि राइट हैंड साइड हमारे पास में ये आ चुकी है। क्लियर है। थर्ड नंबर में क्या प्रूव करना देखिए, थर्ड नंबर हमारे पास में n p n equals to n p n minus 1, तो इसका प्रूफ देख लेते हैं हम। N p n equals to n p n minus 1, ये हमें प्रूव करना है। लेफ्ट हैंड साइड हम यहाँ पर लेंगे एन पी एन, तो हम लिखेंगे यहाँ पर देखिए factorial n upon factorial n minus n होगा, आर की जगह एन आ रहा है तो एन माइनस are होता है, तो एन माइनस एन हो जाएगा यहाँ पर, और एन माइनस एन 0 होगा, एन में से एन जाएगा तो फैक्टोरियल 0। और हमें पता है कि फैक्टोरियल 0 की जो वैल्यू होती है वो फैक्टोरियल 1 के बराबर होती है, और वैल्यू दोनों की क्या होती है, 1 होती है। तो इसको हम लिख सकते हैं कि factorial n upon factorial 1, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं।
और अब हमें चाहिए क्या, नीचे देखिए हमें चाहिए n minus n minus 1, ये हमें चाहिए। तो एक n जोड़ देंगे, एक n घटा देंगे, जो हमने पहले यहाँ पर जोड़े और घटाए हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए एक n जोड़ेंगे और एक n घटाएंगे तो n minus n plus 1 ये बच रहा है हमारे पास में, 1 तो हमारे पास में है ही। तो फैक्टोरियल n upon हमें चाहिए n अलग चाहिए हमें और माइनस n minus 1 अलग चाहिए। तो इन दोनों में माइनस कॉमन लेंगे तो निशान चेंज हो जाएंगे इनके कोष्टक के अंदर, ये माइनस का है ना तो प्लस का हो जाएगा और ये प्लस का 1 है तो माइनस का हो जाएगा। तो अब हमारे पास में ये वैल्यू आ चुकी है n p n minus 1 की। n p n minus 1 क्या होगा, factorial n upon n minus n minus 1, तो n minus n minus 1 factorial में नीचे आ रहा है, तो ये हमारे पास में राइट हैंड साइड हो गई। क्लियर है। फोर्थ नंबर में क्या कह रहा है वो भी देख लेते हैं। फोर्थ नंबर में कह रहा है एन पी आर बराबर हमें प्रूव करना है n minus are plus 1 और n p r minus 1। तो इसका प्रूफ भी देख लेते हैं। एन पी आर के बराबर में हमें प्रूव करना है n minus are plus 1 और एन पी आर माइनस 1। तो यहाँ पर हम राइट हैंड साइड लेंगे तो ईजी हो जाएगा हमारे पास में। तो राइट हैंड साइड हम ले लेते हैं। राइट हैंड साइड हमारे पास में n minus r plus 1 और इंटू में एन पी आर माइनस 1। तो n minus r plus 1 तो ऐसा कैसा रहेगा और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी एन पी आर माइनस 1 की, फैक्टोरियल एन ऊपर होगा, नीचे होगा हमारे पास में फैक्टोरियल एन और माइनस are minus 1। N में से ये घटेगा तो वैल्यू हमारे पास में क्या होगी n minus r plus 1 तो हमारे पास में है ही और इंटू में फैक्टोरियल एन ऊपर हमारे पास में है। और अब हमें नीचे देखिए क्या आ रही वैल्यू, माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो माइनस का आर प्लस का 1 ये हमारे पास में आएगा। तो इसको हम कॉमन लेंगे तो बाहर कॉमन लेते ही एक कम हो जाएगा फैक्टोरियल के अंदर, तो n minus r plus 1 और इंटू में factorial n upon n minus r plus 1 को हमने बाहर लिया तो इससे एक कम रह जाएगा अंदर, तो n minus r plus 1 तो है ही, इसे एक कम करेंगे तो माइनस 1 हो जाएगा। एक ये वैल्यू जो है बाहर कॉमन लेते ही अंदर जो है एक वैल्यू कम रह जाती है, हमें पता है। एन फैक्टोरियल के एन में, फैक्टोरियल एन में अगर हम एन बाहर लेते हैं तो अंदर क्या रहता है n minus 1 रहता है फैक्टोरियल में, तो यहाँ पर माइनस 1 एक कम हो गया, तो प्लस 1 से माइनस 1 कैंसिल आउट, तो n minus r plus 1 ऊपर है, फैक्टोरियल एन भी ऊपर है, नीचे हमारे पास में n minus r plus 1 हमने कॉमन ले लिया और यहाँ पर क्या बचा फैक्टोरियल n minus are, और ये वैल्यू सेम है तो ये तो कैंसिल हो जाएगी। तो factorial n upon factorial n minus r की वैल्यू क्या होती है, एन पी आर होती है। तो ये एन पी आर यानी कि लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास में आ चुकी है। क्लियर है। तो ये चारों पॉइंट हमने प्रूव कर दिए हैं, चार ही पॉइंट थे। देखिए एग्जाम्पल 10 में क्या कह रहा है, यदि 10 P R equals to 5040 हो तो आर का मान ज्ञात कीजिए। 10 P R equals to 5040 then find the value of r।
तो यहाँ पर हमें आर की वैल्यू पूछी है, 10 PR equals to हमें दिया है 5040। 10 PR की वैल्यू क्या होगी, factorial 10 upon factorial 10 minus r और इक्वल्स टू 5040। फैक्टोरियल 10 की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, 10 into 9 into 8 into 7 into, तो इस तरह से वैल्यू चलेगी। और आगे हमारे पास में फैक्टोरियल 6 बचेगा। फैक्टोरियल 6 की वैल्यू क्या होगी, 6 into 5 into 4 into 1 तक जाएगी वैल्यू। इसको हमने ऐसे लिख लिया और नीचे हमारे पास में है फैक्टोरियल 10 माइनस are, तो इक्वल हमारे पास में है 5040। 10 से 5040 को काटेंगे तो 0 कट जाएगा, 9 से इसको काटेंगे तो 9 का इसमें डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 9 पंजे 45, 5 9 6 54, 56 बचेगा। और 8 से इसको डिवाइड करेंगे 56 को तो 7 बचेगा, 7 से डिवाइड करेंगे तो 1 बचेगा। तो हमारे पास में वैल्यू क्या बची, यहाँ पर तो बचा फैक्टोरियल 6 और नीचे हमारे पास में आ रहा है factorial 10 minus r equals to आ रहा है 1। तो हम क्या करेंगे, ऊपर फैक्टोरियल 6 आ रहा है तो फैक्टोरियल 6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर नीचे राइट हैंड साइड में। तो फैक्टोरियल 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसको इससे कैंसिल कर देंगे, या फिर आप चाहें तो क्रॉस मल्टीप्लाई भी इनको कर सकते हो। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी हमारे पास में, देखिए ऊपर तो 1 1 बचा तो ये तो इक्वल हो जाएंगे, नीचे हमारे पास में क्या हो जाएगा, या सभी को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू क्या होगी हमारे पास में हो जाएगा factorial 6 equals to factorial 10 minus r, ये होगा हमारे पास में। फैक्टोरियल 6 मल्टीप्लाई होगा यहाँ, ये मल्टीप्लाई होगा इससे। तो फैक्टोरियल हटाएंगे तो 6 इक्वल्स टू 10 माइनस are बचेगा। तो आर को हम लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आएंगे और 6 को राइट हैंड साइड में, तो ये हो जाएगा 10 माइनस 6, तो आर की वैल्यू कितनी आएगी 4। 10 में से 6 जाएगा 4 बचेगा, तो आर इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास में 4। ध्यान रखें फैक्टोरियल जब हटाते हैं तो प्राकर संख्या में हटता है, 0 बराबर 1 होता है, इसमें फैक्टोरियल हम नहीं हटा सकते क्योंकि हटाने पर ये 1 बराबर 0 हो जाएगा जो गलत होगा। क्लियर है? तो 6 बराबर हो जाएगा 10 माइनस are और आर की वैल्यू हो जाएगी 4। आप चाहें तो फैक्टोरियल 6 से मल्टीप्लाई किए बिना ही आप इनको वज्र गुणन कर सकते हैं इनका, तो यहाँ पर भी वैल्यू वो सेम ही आएगी, factorial 6 equal to factorial 10 minus r ही आएगी। क्लियर है? मैंने वज्र ऊपर नीचे मल्टीप्लाई इसलिए किया कि नीचे वाली वैल्यू सेम हो जाए, इसलिए किया। ये स्टेप आपको करने की आवश्यकता नहीं है। Thank you. तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम 11 से लेकर 20 तक एग्जाम्पल देखेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का घंटा दबाएं, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। पीछे की वीडियो नहीं देखें तो ऊपर आगे निशान पर क्लिक करें। Thank you.